नमस्ते दोस्तों, यदि आप एक सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं और वाकई में लगते हैं कि आप एक एक सरकारी शिक्षक बनने के लायक हैं तो आप यहीं पर बने रहें, क्योंकि हम आप सभी के क्वेश्चन के आंसर इसी वीडियो में देने वाले हैं। क्योंकि जो कैंडिडेट सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं वही कैंडिडेट हमारे इस वीडियो को वो भी अंतिम तक देखें, और जो सरकारी शिक्षक नहीं बनना चाहते हैं वे सभी यहीं पर ही वीडियो को पॉज कर दें और आगे ना बढ़ें। तो नीचे कमेंट लिख कर बताएँ आप हमें कि क्या आप एक सरकारी एक अच्छे ईमानदार शिक्षक बनना चाहते हैं या नहीं बनना चाहते। कमेंट बॉक्स पर अपने विचार को ज़रूर से ज़रूर व्यक्त करें ताकि हम आपको बेटर से बेटर सर्विस देने का कोशिश करेंगे। तो चलिए बिना देरी किए हुए आपको बताते हैं कि यदि आप सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं तो आपको क्या-क्या चीज़ आपको करने पड़ेंगे। सबसे पहले आप सभी को टेट या सी टेट या जितने भी गवर्नमेंट जॉब से कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन होते हैं, एंट्रेंस एग्जामिनेशन होते हैं, वे सारे एग्जामिनेशन देने पड़ेंगे और देने के साथ साथ तैयारी आपको करने पड़ेंगे, वो भी जमकर तैयारी करने पड़ेंगे। क्योंकि आप सभी को पता है आप सभी का कोर्स जो है कंप्लीट हो चुके हैं deled, और काफ़ी चौदह से पंद्रह लाख शिक्षक जो है सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं, बट चौदह से पंद्रह लाख शिक्षक की यहाँ पर गवर्नमेंट सेक्टर पर जरूरत नहीं है, तो आपको कुछ हटके करने पड़ेंगे, कुछ अलग हटके करने पड़ेंगे, तब जाके आप एक गवर्नमेंट शिक्षक बन सकते हैं। तो हमारे साथ बने रहिए, हम आपको बताएंगे कि इस प्रकार से आप एक अलग हटके करेंगे ताकि आप एक प्राइवेट से शिक्षक से एक सरकारी शिक्षक बन सकते हैं। तो चलिए वीडियो को बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं, आपको बताते हैं। यदि आप सच में प्राइवेट शिक्षक से एक सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं तो यहाँ पर आप सभी के लिए हम कुछ खास और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लाएं और वे हम यहाँ पर स्क्रीन पर वही क्वेश्चन आपको दिखाएंगे जो एक सरकारी शिक्षक बनने के लिए आपको जरूरत पड़ते हैं। तो यहाँ पर हम दस परसेंट पूछने वाले, दस में से यदि सात सही सही अगर आप जवाब देते हैं यानी आप एक सरकारी शिक्षक बन सकते हैं। ऐसे अपने आप को समझे कि प्रत्येक दस नंबर के हैं तो, तो एक क्वेश्चन दस के, तो दस क्वेश्चन कितने के होंगे, सौ नंबर के होगी। इस प्रकार से अगर सात क्वेश्चन के आंसर सही सही दे देते हैं तो इस प्रकार से टोटल आपका सत्तर नंबर हो जाते हैं और किसी भी जॉब के लिए सत्तर नंबर काफ़ी होते हैं कट ऑफ मार्क के ले जाने के लिए। तो इसी प्रकार से अपने को तैयारी करें और परखें कि आप एक सरकारी शिक्षक बनने के लायक हैं या नहीं हैं। तो नीचे कमेंट लिखकर जरूर बताइएगा कि दस में से कितने आपने आउट किए, दस में से सात, दस में से पाँच, दस में से चार, दस में से तीन। तो चलिए बिना देरी किए हुए क्वेश्चन को आगे फॉरवर्ड करते हैं और आपको बताते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर मौजूद हो चुका है, जिसे आप सभी देख पा रहे हैं। आपका जो है आपका यहाँ पर क्वेश्चन आपको नजर आ चुके हैं। लिखे गए हैं, संपूर्ण शिक्षण की संकल्पना का प्रतिपादन किसने किया? स्वामी दयानंद जी ने, स्वामी विवेकानंद जी ने, महात्मा गांधी ने या श्री अरविंद ने? जल्दी से नीचे कमेंट बॉक्स पर अभी कभी तुरंत भर दें, जितना जल्दी हो सके कमेंट बॉक्स पर कमेंट करें।
आई होप इतना देरी में आप सभी इसका कमेंट को कर चुके होंगे। अब हम इसका सही आंसर का चुनाव कर लेते हैं। इसके सही आंसर है श्री अरविंद, यानी ऑप्शन डी। जो कैंडिडेट ऑप्शन डी को क्लिक किए होंगे उनका जवाब बिल्कुल भी यहाँ पर सही है। ऑप्शन डी को क्लिक करने वाले स्टूडेंट का, टीचर का जवाब बिल्कुल भी सही है, वो एक सरकारी शिक्षक बन सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, ध्यान से सुने, जो एक सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं वही कैंडिडेट आगे वीडियो को देखें, अदरवाइज आप यहाँ से निकल सकते हैं, आप कोई और वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पर जैसे कि एक अध्यापक को अपने विषय में निपुण होना आवश्यक है। अध्यापक को सार्थक बना, बनाने के लिए, दिलचस्पी के लिए, विद्यार्थियों पर प्रभाव डालने के लिए, जागरूकता के लिए जल्दी से नीचे कमेंट बॉक्स पर भरें कि इसकी सही जवाब क्या होना चाहिए। चलिए आई होप इतने लेट में आप सभी दे चुके हुए आंसर, इसका सही जवाब देख लेते हैं। इसके सही जवाब है ऑप्शन ए। जो कैंडिडेट, जो शिक्षक ऑप्शन ए को क्लिक किए होंगे उनका जवाब सही है, अध्यापन को सार्थक बनाने के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन की, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुके हैं। लिखे गए यहाँ पर कि अगला क्वेश्चन यहाँ पर लिखे गए किंडर गार्डन पद का अर्थ क्या है? किंडर गार्डन का जो है पद का अर्थ क्या है? बच्चों का है, बच्चों का खेल का मैदान है, ये बच्चों का स्कूल है, बच्चों का घर है। सारे कैंडिडेट कमेंट करें जो सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं, जल्दी से कमेंट बॉक्स पर भर दे ताकि हम आगे का वीडियो बना पाएँ। आई होप इतने लेट में आप इसका भी आंसर दे दिए होंगे। आइए देख लेते हैं इसके सही आंसर क्या है। इसके सही आंसर है ऑप्शन बी। जो कैंडिडेट ऑप्शन बी को क्लिक किए होंगे उनका जवाब बिल्कुल भी सही है। जो कैंडिडेट ऑप्शन बी को क्लिक किए होंगे उनका जवाब सही है। चलिए क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर मौजूद है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुके हैं, जैसे आप सभी देख पा रहे हैं। लिखे गए विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह विचार किसने संबंधित है, किससे संबंधित है? निरंतरता का सिद्धांत से, एकीकरण का सिद्धांत से, अंत संबंध का सिद्धांत से, अंतःक्रिया के सिद्धांत से। सारे कैंडिडेट कमेंट करें जो एक सरकारी शिक्षक के रूप में अपने आप को देखना चाहते हैं, वे कमेंट करें, हमारे साथ बने रहे। हम आपको आपका गवर्नमेंट जॉब हम आपको दिलाएंगे, हम किस प्रकार से गवर्नमेंट जॉब में निकालते हैं हम आपको बताएंगे। एकदम मेरे अनुसार चले, हंड्रेड परसेंट आप एक सरकारी शिक्षक बन जाएंगे। जब भी फॉर्म आएंगे हम आपको बता देंगे कंप्लीट रूप से किस प्रकार से भरने। हमारे साथ तैयारी करें, एक ही बार में अगर आप लेना चाहते हैं जॉब तो हमारे साथ बने रहें। आप इसका आंसर जल्दी से नीचे कमेंट बॉक्स पर बता दें। तो आई होप इतने लेट में आप सभी इसका आंसर दे चुके होंगे। इसके सही जवाब ढूंढ लेते हैं। इसके सही जवाब है ऑप्शन ए। जो कैंडिडेट ऑप्शन ए को क्लिक किए होंगे उनका जवाब बिल्कुल भी सही है। चलिए क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर दिखाते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुके हैं। लिखेंगे आपके विचार में चिंतन शक्ति विकास करने का क्या उपाय है? छात्रों को खोज एवं ब्रेन स्टॉर्मिंग विधि से पढ़ाया जाए, छात्रों को समस्या समाधान विधि से पढ़ाया जाए, छात्रों में स्व अध्ययन की आदत का विकास किया जाए, या सभी, ये सभी। जल्दी से सारे शिक्षक कमेंट करें, वही शिक्षक कमेंट करें जो एक सरकारी शिक्षक वाकई में रियल में सीरियस है, वही कमेंट करें, बाकी लोग नहीं कमेंट करें। तो आई होप इतने लेट में आप इसका आंसर दे चुके होंगे। तो चलिए इसके सही आंसर देख लेते हैं। इसके सही आंसर है ऑप्शन डी। जो कैंडिडेट ऑप्शन डी को क्लिक किए होंगे उनका जवाब बिल्कुल भी सही है। ऑप्शन डी को क्लिक करने वाले कैंडिडेटों का जवाब सही है। चलिए क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाते हैं, वो भी स्क्रीन पर दिखाते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। लिखेंगे स्कूल अनुशासन के संबंध में निम्न में कौन सा कथन सही है। पहला दिया गया है अनुशासन स्थापित करने के लिए छात्रों को सदैव कड़ा दंड देना चाहिए। दूसरा, अनुशासन का उद्देश्य छात्रों को दंड देना नहीं होता बल्कि यह सुधारात्मक प्रक्रिया है। ऑप्शन सी, अनुशंसा अनुशासन शिक्षण अधिक अधिगम प्रक्रिया का एक अंग है। या ऑप्शन डी, ये सभी। सारे कैंडिडेट कमेंट करें, जो भी एक सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं वे सारे जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट भर दें। तो आई होप इतने लेट में आप इसका आंसर दे चुके होंगे। आइए इसका सही आंसर देख लेते हैं। इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कैंडिडेट ऑप्शन सी को क्लिक किए होंगे उनका जवाब सही है। ऑप्शन सी को क्लिक करने वाले कैंडिडेट का जवाब सही है। चलिए क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुके हैं। आपकी कक्षा के कुछ छात्र समाज सेवा से जी चुराते हैं, एक शिक्षक के प्रति आप क्या करेंगे? उनको आप दंड देंगे, आप उनको शारीरिक श्रम करने की प्रेरणा देंगे, आप उनकी उपेक्षा करेंगे, उनसे कुछ ना कहेंगे। सारे कैंडिडेट कमेंट करें जो एक सरकारी शिक्षक के बनना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स पर भर दे। हम आपको सरकारी शिक्षक किस प्रकार से दिलाते हैं ये हम आपको कंप्लीट बताएंगे। हमारे चैनल के साथ बने रहिएगा। यदि हमारा मेहनत पसंद लग रहे हैं तो जल्दी से सारे लोग एक बार ज़रूर से लाइक कर दें, ताकि हम जो है आगे भी इस प्रकार से वीडियो बनाते रहें, और शेयर कर दें दोस्तों के साथ, ताकि वे भी हमारे इस वीडियो को देख पाएँ और वे भी एक सरकारी शिक्षक बन सके। तो आई होप इतने समय में आप इसका आंसर दे चुके होंगे। आइए इसकी सही आंसर का चुनाव कर लेते हैं। इसके सही आंसर है ऑप्शन बी। जो कैंडिडेट ऑप्शन बी को क्लिक किए होंगे उनका जवाब सही। ऑप्शन बी को क्लिक करने वाले कैंडिडेट का जवाब सही है। चलिए क्वेश्चन फॉरवर्ड करते आगे बढ़ते अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुकी है। लिखेंगे कमजोर विद्यार्थियों के शैक्षिक स्तर को आप कैसे ऊपर उठाएंगे? पहला है अभिभावकों को, को सूचना देकर, प्रधानाचार्य को सूचना देकर, अच्छे विद्यार्थियों की सहायता से, या अतिरिक्त समय देकर। सारे कैंडिडेट कमेंट करें जो भी एक गवर्नमेंट शिक्षक बनना चाहते हैं, कमेंट करके बताएं। हम लोग आठवां नंबर क्वेश्चन पर पहुंच चुके हैं। जल्दी से कमेंट बॉक्स पर भर दे, एक चुपके से भर दे, कोई देख नहीं रहा इसलिए जल्दी से भर दे कमेंट बॉक्स, आप एक सरकारी शिक्षक बन जाएंगे। जल्दी से कमेंट बॉक्स पर भरें। तो चलिए इतने लेट में कमेंट बॉक्स पर भर चुके होंगे। अब इसके सही आंसर का चुनाव कर लेते हैं। इसके सही आंसर है options D, options D, options D.
ऑप्शंस डी, क्योंकि जब कोई बच्चा कमज़ोर होते हैं तो उसको हम एक्स्ट्रा टाइम देकर उसकी सारी कंपना को दूर कर देते हैं। इसीलिए वीडियो के साथ बने रहे। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आइए देखते हैं। अगला क्वेश्चन लिखे हैं, आप अपने बच्चों को, बच्चों का प्रवेश ऐसी संस्था में कर, करने का प्रयत्न करेंगे जिसमें डॉट डॉट हो, नकल करके, नकल करके पास, पास होने की सुविधा या छात्र के चतुर्मुखी विकास पर अध्ययन दिया जाता हो या समृद्ध व्यक्तियों के बीच पढ़ते हो, कठोर अनुशासन हो। जल्दी से नीचे कमेंट करें। आई होप इतने लेट में आप सभी इसका सही आंसर जो है कर चुके होंगे। अब इसके सही आंसर का चुनाव कर लेते हैं। इसके सही आंसर का चुनाव करते हैं। इसके सही आंसर ऑप्शन बी, जो कैंडिडेट ऑप्शन बी को क्लिक किए होंगे, जो भी कैंडिडेट ऑप्शन बी को क्लिक किए उनका जवाब बिल्कुल भी सही। ऑप्शन बी कैंडिडेट वाले सवाल सही जवाब है। चलिए क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन के चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर मौजूद है, जैसे आप सभी देख पा रहे हैं। लिखिए गए यहाँ, आप देश की दिशा बदलने में किसकी भूमिका को महत्वपूर्ण मानते हैं? शिक्षा को, शिक्षा तो केवल छात्रों की दिशा बदल सकता है, उच्च विद्यालयों के शिक्षकों की शिक्षक के केवल पढ़ा सकता है, शिक्षकों के रचनात्मक कार्यों का। जल्दी से सारे कमेंट कैंडिडेट कमेंट करें जल्द से जल्द। आई होप इतने लेट में आप सभी आंसर दे चुके होंगे। अब चलिए इसका सही आंसर देख लेते हैं। इसके सही आंसर ऑप्शन डी, जो कैंडिडेट ऑप्शन डी को क्लिक किए होंगे उनका जवाब बिल्कुल भी सही है। तो फिर मिलते हैं कोई एक नई वीडियो के साथ। कमेंट बॉक्स पर जरूर भर दे। Thanks for watching.